खबर वही जो हमने कही। आप देख रहे हैं news broadcast 24। नमस्कार, आप देख रहे हैं news broadcast 24। मैं हूं आपके साथ अंजू भाटी। गुरुग्राम के सोहना में गाड़ी सवार नाइजीरियन के फिल्मी अंदाज में फरार होने का मामला सामने आया है...दरअसल कल देर रात ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर सोहना के अंबेडकर चौक पर पुलिस नाका लगा संदिग्ध वाहनों की चेकिंग की जा रही थी कि तभी नाके पर तैनात पुलिसकर्मी ने तेज रफ्तार DL four C A E seven eight one seven Camry गाड़ी को रोकने का इशारा किया...गाड़ी में अगली सीट पर दो नाइजीरियन युवक सवार थे, जबकि गाड़ी की पिछली सीट पर चार नाइजीरियन महिलाएं सवार थीं। आरोप है कि जब नाके पर तैनात ASI नरेश कुमार ने गाड़ी चला रहे युवक से गाड़ी के कागजात मांगे तो नाइजीरियन युवकों और महिलाओं ने ड्रामा शुरू कर दिया, पुलिस कर्मियों से धक्का मुक्की शुरू कर दी। अभी ड्रामा चल ही रहा था कि तभी गाड़ी चला रहा युवक गाड़ी की चाबी ले मौके से फरार हो गया। वहीं नाइजीरियन महिलाओं का पुलिस से उलझना जारी था कि आधे घंटे बाद चाबी के साथ फरार हुआ नाइजीरियन युवक अपने अन्य नाइजीरियन साथियों के साथ दो बाइकों पर पुलिस नाके पर आया और पुलिस पर हमला कर अपने साथी महिलाओं और गाड़ी ले पुलिस नाका तोड़ता हुआ फिल्मी अंदाज में मौके से फरार हो गया। वारदात में पुलिस नाके के पीछे खड़े home guard ravindra और head constable joginder पर नाका गिरने से चोटिल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं इस वारदात ने खाकी की पोल खोलकर रख दी है कि थाने में महज कुछ दूरी पर पुलिस पर हमला कर न केवल नाइजीरियन गाड़ी को ले जाने में कामयाब हो गए, बल्कि 24 घंटे बीतने के बाद पुलिस के पास वारदात में शामिल नाइजीरियन का कोई सुराग तक नहीं है। इस मामले को लेकर सोहना के सिटी थाने में अज्ञात विदेशी लोगों के खिलाफ धारा एक सौ सैंतालीस, धारा एक सौ उनचास, धारा एक सौ छियासी, धारा तीन सौ बत्तीस, धारा तीन सौ तिरपन आईपीसी के तहत मामला दर्ज कर मामले की तफ्तीश शुरू कर दी गई है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए news broadcast 24। नमस्कार।